नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं शिल्पी SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल में आप सबका फिर से एक बार स्वागत करती हूं। और आज के अपने इस वीडियो में हम target prelims based on newspaper में चर्चा किए गए मुद्दों पर आधारित पांच प्रश्नों को आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए देरी किस बात की, शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों को। आइए पहले प्रश्न को देखिए। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। तो चलिए विचार करते हैं। ट्राई भारतीय टेलीग्राफ एक्ट 1885 के तहत स्थापित एक सांविधिक निकाय है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही है कि एग्जाम में हम बैठे हैं और इस तरह का क्वेश्चन आ गया और हमें उस वक्त कुछ याद नहीं आ रहा है, तो हम क्या करेंगे? देखिए, घबराने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने से कुछ नहीं होता। हमें उस वक्त थोड़ा काम डाउन होना पड़ेगा और सोचेंगे कि अगर ये क्वेश्चन हमें नहीं आता, इसके बारे में हमें नहीं पता है, तो कैसे ट्रिक्स और लॉजिक्स के थ्रू हम क्या इस क्वेश्चन को कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। कोशिश करने में क्या जाता है ना, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो आइए देख लेते हैं। यहाँ पर आपको दो चीज़ें ध्यान देनी है। एक कह रहा है ये जो एक्ट आया था वो 1885 में आया था। कौन सा? भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण की बात कर रहा है। अब जरा आप सोचिए, लिंक करिए इसको कि दूरसंचार होता क्या है। तो जिसका इस्तेमाल करके हम जानकारी का आदान प्रदान करते हैं उसको हम जानते हैं कि दूरसंचार होता है। और इसमें आता क्या क्या है, जैसे हमारे उपग्रह, टेलीग्राफ, टेलीविजन, इंटरनेट भी है और हमारा इसके साथ साथ माइक्रोवेव संचार भी है, वहीं हमारे फाइबर और ऑप्टिक्स इत्यादि भी इसके अंतर्गत आते हैं। तो अब ज़रा सोचिए और लिंक करने की कोशिश करिए कि क्या ये सब चीज़ें उस टाइम थी यहाँ पर हमारे इंडिया में, बट ऑब्वियसली नहीं थी। तो फिर वही ट्राई की बात वहाँ पर कहाँ आ जाती है, क्यों हम ऐसे एक्ट को लेकर आएंगे? तो इस आधार पे हमारा ये कथन गलत हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर स्पष्ट हो गया। इसी तरह से आप अगर थोड़े से लॉजिक्स और थोड़े से ट्रिक्स के साथ चीज़ें करेंगे क्वेश्चन को, तो हो सकता है घबराहट थोड़ी कम हो। आइए अभ्यास करते हैं इस चीज़ का। दूसरा कथन कह रहा है, चलिए दूसरे कथन को छोड़ देते हैं, भाई हमारे पास टाइम नहीं, हमें जैसे तैसे करके तो एक कथन सही समझ में आया, चलो देख लेते हैं क्या इसके आधार पे हमारा आंसर निकल सकता है। चलिए ये भी देख लेते हैं। पूछ रहा है कि उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन करेक्ट है, यानी कि सही है। तो भाई पहला वाला तो मैंने कैसे भी करके कर लिया कि ये गलत है। आइए देखते हैं। तो ए में कह रहा है केवल एक है, इसको हम हटा देते हैं। सी में भी यहाँ पर एक दिया गया, इसको भी हम हटा देते हैं। चलिए हटाते जाते हैं। केवल इसमें डी दिया गया, केवल एक इसमें भी दिया गया, तो इसको भी हम हटा देते हैं, यानी कि एलिमिनेट कर देते हैं। अब देखिए कितना ईजी वे से हमने अपना उत्तर निकाल लिया, ऑप्शन बी, यानी कि केवल दो जो कथन है वो करेक्ट है। ये तो स्पष्ट हो गया। देखिए इस तरह से हमारा आंसर आ गया। तो कभी-कभी कुछ चीज़ें नॉलेज से नहीं, कुछ ट्रिक्स और कुछ लॉजिक्स के साथ भी निकाली जा सकती हैं। अपने प्रश्नों का उत्तर की मैं बात कर रही हूँ। आइए तीसरा कथन कह रहा है कि देखिए तीसरा क्यों गलत है, तीसरे में ऐसा क्या है हमें वो भी जानना होगा कि दूरसंचार विवाद निपटन और अपीलीय प्राधिकरण यानी कि टी एसएटी की अध्यक्षता केवल सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश या सेवानिवृत्त न्यायाधीश ही कर सकता है। तो देखिए, मैंने आपको कई बार बताया अपनी वीडियोस में कि यहाँ पर केवल जैसे शब्दों का अगर इस्तेमाल किया गया है, ये एक्सट्रीम वर्ड्स हो जाते हैं, जहाँ पर एक्यूरेट बोलते कि नहीं यही हो सकता है, यही होगा, वहाँ पर 80% उस कथन के गलत होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। मैं 80% की बात कर रही हूँ। तो इस आधार पर हमारा ये कथन भी गलत हो जाता है। अब क्यों हो जाता है वो आइए हम एक्सप्लेन से और अच्छे से समझते हैं कि पहला और तीसरा कथन हमारा गलत क्यों हो गया है। आइए देखते हैं। आइए चलिए इसकी व्याख्या से हम इसको और समझने की कोशिश करते हैं कि पहला और तीसरा कथन हमारा गलत क्यों है। आइए देखते हैं। पहला कथन में था कि 1885 में एक्ट लाया गया था ट्राई के लिए, जबकि 1885 में नहीं, ये लाया गया था भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण अधिनियम 1997 में। देखिए कैसे शब्दों के साथ खेला गया, कैसे आंकड़ों के साथ खेला जाता है हमारे एग्जाम्स में एग्जामिनर के थ्रू, तो हमें ध्यान रखना है। दूसरा कथन हमारा सही था, तीसरा कथन हमारा गलत क्यों था? देखिए अब तीसरा कथन गलत वहां पर क्यों था, यहाँ पर देख लेते हैं कि अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति के लिए सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश पदासीन या सेवानिवृत्त, या वहां पर क्या चीज और एड ऑन होनी थी, केवल नहीं था वहां पर क्या होना था, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश पदासीन या सेवानिवृत्त होना आवश्यक होता है। तो देखिए इस तरह से आपको ये प्रश्न स्पष्ट हो गया होगा। तो इसी तरह से हमें अपने क्वेश्चंस को टैकल करना है। Report on currency and finance किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो देखिए इसमें चार आपके ऑप्शंस दिए गए, नीति आयोग, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, भारतीय रिजर्व बैंक और लास्ट दिया है आपको विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक के बारे में यहाँ पर दे रहा है। तो देखिए जब भी कभी आपको इस तरह की यहाँ पर करेंसी और फाइनेंस की बात करा है जो रिपोर्ट आई है, तो नीति आयोग तो इससे डायरेक्ट कट हो जाता है क्योंकि नीति आयोग एक थिंक टैंक है। इसके बाद हम इन दोनों को देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक को देखते हैं। ये जो अंतर्राष्ट्रीय और विश्व बैंक है यानी कि आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक जो है वो दो ऐसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि अपनी जब भी कोई रिपोर्ट जारी करते हैं तो उसके आगे, उस रिपोर्ट के आगे अधिकतर वर्ल्ड या ग्लोबल जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे आपने सुना होगा for example world economic outlook, ऐसी इन्होंने रिपोर्ट जारी की है, कुछ इस तरह की और भी रिपोर्ट्स जारी की है, तो वहाँ पर ग्लोबल और वर्ल्ड जैसे शब्दों का इस्तेमाल पहले किया गया है। यहाँ पर तो ऐसा कुछ नहीं है, तो इस आधार पे हम इसको भी काट देते हैं, इसको भी आउट कर देते हैं। अब बचा क्या, भारतीय रिजर्व बैंक। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, आरबीआई। चलिए इसको व्याख्या से थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं क्या है और डिटेल में जानते हैं कि हाल ही में आरबीआई द्वारा report on currency and finance जारी की गई है और इस रिपोर्ट के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था को कोविड नाइन्टीन के व्यवधानों के कारण होने वाले नुकसान को दूर करने के लिए एक दशक से अधिक का समय लग सकता है। तो इस संदर्भ में इस रिपोर्ट को आरबीआई के द्वारा लाया गया है।
आइए आज के अपने तीसरे प्रश्न को देखते हैं। क्या है वो प्रश्न? भारतीय विदेशी मुद्रा भंडार के संदर्भ में हमें निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। चलिए पहला कथन पढ़ते हैं, देख लेते हैं प्रश्न आता है या नहीं हमें। आरबीआई द्वारा केवल अमेरिकी डॉलर में धारित परिसंपत्तियां हैं, यानी कि अमेरिकी डॉलर के में धारित ये एक एसेट्स हैं। चलिए भाई क्लियर हो गया, सेंटेंस पढ़ लिया। अब थोड़ा सा टेंशन ये हो रही है कि अब हमें ये आ नहीं रहा है, तो हम कैसे करें इसको। थोड़े से लॉजिक्स लगाते हैं, थोड़े से ट्रिक्स देखते हैं, क्या पता आ जाए हमें। क्योंकि अगर हम ऐसे प्रश्नों में फंसते हैं कभी तो हमें क्या करना है उस सिचुएशन में, उस सिचुएशन को कैसे हैंडल करेंगे। तो सोचिए ज़रा कि केवल, पहले तो पहला डाउट आपको बताया है, केवल दिया है, हमें सतर्क हो जाना है। दूसरा क्या है, कह रहा है कि जो हमारा फॉरेक्स रिजर्व है, विदेशी मुद्रा भंडार है हमारा, तो कह रहे हैं वहाँ पर सिर्फ अमेरिकी डॉलर ही है हमारे पास एसेट्स के रूप में। लेकिन सोचिए, एक हमने हाइपोथेटिकल सिचुएशन एक ले ली, ले लेते हैं अभी के लिए कि जैसे मान लीजिए अमेरिका ने कभी हमारे इंडिया पे, हमारे प्यारे भारत पर कभी अपने डॉलर को बैन कर दिया, तो उस परिस्थिति में हम दूसरे देशों के साथ व्यापार कैसे करेंगे, कैसे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करेंगे। तो अगर सिर्फ हम अमेरिकी डॉलर को अपने पास रिजर्व रखेंगे एज अ एसेट्स, तो हम कैसे करेंगे अगर उसने बैन कर दिया, हमारा तो भाई व्यापार ठप हो जाना है। तो उसके लिए क्या होता है, ना केवल अमेरिकी डॉलर बल्कि और भी एसेट्स को यहाँ पर रिजर्व रखा जाता है। ऐसी कंडीशन में और भी हमारे एसेट्स को रिजर्व रखा जाता है। तो जैसे अमेरिकी डॉलर के साथ साथ और क्या रिजर्व किया गया है, जैसे स्वर्ण मुद्रा भंडार, ठीक है, एसडीआर, वहीं हमारे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में रिजर्व ट्रेंच जो है उनको भी रिजर्व रखा जाता है, उनको भी इसमें शामिल किया जाता है। तो चलिए ये इस आधार पे हमारा ये कथन गलत हो जाता है, करेक्ट है। दूसरा कथन देखते हैं, 31 दिसंबर 2021 तक भारत का विदेशी मुद्रा भंडार के संदर्भ में वर्ल्ड में, विश्व में तीसरा स्थान था। यहाँ पर दो फैक्ट्स दिए गए हैं आपको इस कथन में, ध्यान दीजिए। यहाँ पर दो फैक्ट्स क्या हैं, एक तो ये डेट दे रहा है भाई, एक ईयर दे रहा है 31 दिसंबर 2021 तक। दूसरा कह रहे हैं कि वर्ल्ड में भारत का, हमारे प्यारे भारत का तीसरा स्थान है। देखिए जब कभी वर्ल्ड में ऐसी कोई लिस्ट जारी की जाए जहां पर भारत का भी कोई स्थान हो, तो हमें उन चीज़ों पर नज़र गड़ाए रखना है, उनको याद करना है, ताकि जब कभी ऐसे आंकड़ा दे दिया जाए, ऐसा डाटा आपको दे दिया जाए और भारत की पोजीशन के बारे में पूछा जाए तो हम वहाँ पर गलती ना करें, ठीक है। तो यहाँ पर ये कथन गलत क्यों है, यहाँ तक तो ठीक है, इकतीस दिसंबर 2021 को तो ऐसा ऐसा बताया गया था भाई, लेकिन विश्व में भारत का इसमें तीसरा नहीं बल्कि यहाँ पर भारत का कौन सा स्थान है, पांचवा स्थान है यहाँ पर, ठीक है। पांचवा स्थान भारत का है, तो सोचिए टॉप फोर कौन है, तो टॉप फोर भी तो कोई होंगे ना। तो, तो टॉप फोर में कौन कौन आता है, चाइना, जापान, स्विट्जरलैंड, रशिया और फिर हमारा प्यारा भारत आ जाता है उसमें। तो इस आधार पे हमारा ये कथन भी गलत हो जाता है। तो कह रहा है उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सही है, तो भाई हमारा ऑप्शन डी करेक्ट है, यानी कि ना तो एक ना तो दो, दोनों ही कथन हमारे गलत हो जाते हैं। आइए अपने अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं।
हीट वेव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। देखिए, पहला कथन क्या कह रहा है कि भारतीय मौसम विज्ञान यानी कि आईएमडी ने संपूर्ण भारत में, ध्यान दीजिएगा जहां जहां मैं सर्कल कर रही हूं उस पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस देना है, संपूर्ण भारत के लिए 40 डिग्री सेल्सियस को हीट वेव के मानक के रूप में निर्धारित कर दिया गया। अच्छा जी, ऐसा कैसे हो सकता है? आप जरा सोचिए, ये मान लीजिए आपको नहीं पता है, मान लीजिए हमें आपको नहीं पता है, अब क्या करना है ऐसी कंडीशन में? आइए जरा सोचते हैं हम इस पर क्या करना है। यहाँ पर कह रहा है हीट वेव का जो मानक निर्धारित किया है वो पूरे भारत के लिए 40 डिग्री सेल्सियस बोला गया है। आप सोचिए कि पूरे भारत में तो अलग-अलग क्षेत्रों में हमेशा अलग-अलग टेम्परेचर देखा गया है, तो पूरे भारत के लिए हीट वेव का एक ही तरह का टेम्परेचर कैसे निर्धारित किया जा सकता है? तो ये कथन सही है या गलत? आइए इसको हम थोड़ा मैप के थ्रू समझते हैं। देखिए, ये रहा हमारा प्यारा भारत। थोड़ा बस अभी मोटा-मोटा समझने के लिए आप इसको हैंडल कर लीजिए, ठीक है। ये रहा हमारा भारत। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि पूरे भारत में, पूरे भारत में 40 डिग्री सेल्सियस मानक निर्धारित किया गया। चलिए हम इस इसको प्रूफ करते हैं ये गलत है। क्यों गलत है? देखिए, हमारा जो कोस्टल एरिया है वहाँ का तापमान अलग होता है, ठीक है। यहाँ पर हम मैदानी क्षेत्रों में देखें तो यहाँ का तापमान भी अलग रहता है। वहीं अगर हम थोड़ा सा ऊपर जाते हैं अपने पहाड़ी क्षेत्रों में तो वहाँ का तापमान भी अलग रहता है। तो कैसे संभव है कि पूरे भारत में यही टेम्परेचर हो? नहीं संभव है। वो क्यों बताना है, कैसे? यहाँ पर यानी कि जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर हमारा कितना डिग्री टेम्परेचर हीट वेव का रहता है? 37 डिग्री सेल्सियस। वहीं मैदानी क्षेत्रों में 40 डिग्री सेल्सियस रहता है, ठीक है। इसके बाद पहाड़ी क्षेत्रों में कितना रहता है? 30 डिग्री सेल्सियस रहता है। तो इस आधार पर हमारा ये कथन गलत हो जाता है, तो इसको हम जरा यहाँ से हटाना पसंद करेंगे। आइए अब दूसरा कथन कह रहा है कि हीट वेव का पारिस्थितिकी अथवा जैव विविधता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। भाई सीधी सी बात है, जब इतना हीट वेव होगा, ठीक है, उसकी अधिकता के कारण शुष्कता में भी अधिकता आएगी, शुष्कता में भी वृद्धि होगी, तो जिस कारण से पौधों का विकास भी रुकेगा, वहीं हमारे खाद्य और फसलों पर भी इसका नकारात्मक या विपरीत प्रभाव पड़ेगा। तो इसीलिए इस आधार पर हमारा दूसरा कथन करेक्ट हो जाता है। ये कथन बिल्कुल ठीक कह रहा है। तो पूछ रहे हैं कौन से कथन हमारे सही हैं, तो इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा इस प्रश्न का? ऑप्शन बी, यानी कि केवल दो कथन जो है वो करेक्ट है। पहला क्यों गलत है वो मैंने आपको बता दिया। I hope आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे, इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए। आइए अगले अपने अंतिम प्रश्न को देखते हैं, क्या है वहां पर। पूछ रहे हैं भाई एवियन इन्फ्लुएंजा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। चलो भाई कर लेते हैं, करना तो पड़ेगा ही, एग्जाम में आया है तो देखना तो पड़ेगा ही, है ना। तो क्या है यहाँ पर, पहला कथन कह रहा है एवियन इन्फ्लुएंजा, एवियन इन्फ्लुएंजा विषाणु डीएनए प्रकार का एक विषाणु होता है।
देखिए, कभी आपके सामने इन्फ्लुएंजा जैसा ऐसा शब्द आपको दिखाई दे तो एकदम क्रिस्टल एंड क्लियर बात यह है कि जब भी कभी सभी इन्फ्लुएंजा आपको दिखाई दे तो वहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। सभी इन्फ्लुएंजा जो होते हैं विषाणु, वो डीएनए प्रकार के नहीं बल्कि आरएनए प्रकार के विषाणु होते हैं। स्पष्ट है? कभी भी आपको यहाँ पर इन्फ्लुएंजा शब्द दिखाई दे और यहाँ पर डीएनए दिखाई दे, कुछ नहीं करना है, उसको कैंसिल करना है हमें, वो रॉन्ग है, क्योंकि इन्फ्लुएंजा हमेशा विषाणु जो है वो आरएनए प्रकार का विषाणु होता है। ठीक है, इस आधार पर हमारा ये कथन गलत हो जाता है। दूसरा कह रहा है इन्फ्लुएंजा टाइप ए, ध्यान दीजिएगा, इन्फ्लुएंजा टाइप ए विषाणु सामान्यतः पक्षियों में पाया जाता है, लेकिन बट ये मानव सहित अन्य कई स्तनधारियों को भी संक्रमित कर सकता है। देखिए, जब ऐसे सेंटेंसेस आपके सामने आए ना, देखिए ये हम बताएं ये सही है या गलत, लेकिन हमें जानना है कि अगर हमें नहीं आता है और ऐसे सेंटेंसेस आपके सामने आए, कैसे सेंटेंसेस जहाँ पर सकता जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया हो, या हम मतलब इसको हम कह सकते हैं कि कैन बी या फिर मे बी आपको दिखे, है ना, कैन बी या मे बी जैसे शब्दों का इस्तेमाल और भी है, मैं धीरे धीरे और बताऊंगी। कैन बी और मे बी जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया जाए तो आप क्लियर हो जाइए, वहाँ पर थोड़े से अवेयर हो जाइए कि 80% क्या होता है, ऐसे सेंटेंसेस करेक्ट होने की संभावनाएं रखते हैं। तो अगर 80% करेक्ट होने की संभावनाएं रखते हैं तो आज लकली हमारा कथन भी करेक्ट है, तो इसलिए ये कथन हमारा करेक्ट हो जाता है, पहला कथन हमारा गलत हो जाता है। पूछ रहे हैं उपयुक्त कथनों में से कौन से कथन सही हैं, तो देखिए हमारा दूसरा कथन जो है वो एकदम करेक्ट है। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी, और पहला कथन गलत है, वो क्यों गलत है मैं आपको बता चुकी हूँ। तो चलिए अब इसकी व्याख्या को थोड़ा देख लेते हैं। इसका उत्तर तो हमने निकाल लिया, थोड़ा व्याख्या को देखते हैं कि इन्फ्लुएंजा टाइप ए विषाणु सामान्यतः पक्षियों में पाया जाता है, किंतु एच फाइव एन वन और एच सेवन एन थ्री और थोड़े एक दो देख लेते हैं, एच सेवन एन नाइन और एच एन नाइन टू जैसे एवियन इन्फ्लुएंजा मानव को भी संक्रमित कर सकते हैं। घबराइए नहीं, नजर में डाल लीजिए ऐसे शब्दों को, अगर नहीं याद हो रहा है तो कोई बात नहीं, इनको थोड़ा सा देख के जाएंगे, अगर बाई चांस आपके पेपर में आ जाता है तो थोड़ा क्लिक हो सकता है। तो ठीक है, ये तो रहे सारे अपने प्रश्नों की बात। तो ठीक है, आज के इन प्रश्नों को हम यहीं समाप्त करते हैं और मैं आशा करती हूँ आप सबसे कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह से आप अपने सुझाव हमें हमारे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और जो भी प्रश्न हम आपसे पूछते हैं आप हमें उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में देते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है क्योंकि आपके द्वारा इससे कई और लोग उससे सीखते हैं। तो इसी तरह से आप अपनी प्रतिक्रिया हमें देते रहें और हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।